Hi guys, welcome to Upasana's world. तो आज मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए बहुत ही टेस्टी और हेल्दी White sauce pasta की रेसिपी, जिसमें मैंने कोई भी मैदा का यूज़ नहीं करा है और ये Without maida के टोटली बनी है और ये खाने में बिल्कुल Café Style बन के तैयार होगी। तो चलिए देख लेते हैं अपनी रेसिपी। मैंने दो कप पास्ता के लिए हैं और गाइज़ ये सूजी पास्ता है, ये मैदा का पास्ता नहीं है क्योंकि हम इसे टोटली हंड्रेड परसेंट healthy recipe बना रहे हैं। तो आप ये देख लीजिए, पैकेट में भी लिखा है ये हंड्रेड परसेंट सूजी है, made from durum wheat semolina, सूजी की बनी है तो ये हेल्दी होगी। तो अब मैं इस पास्ता के ऊपर पानी डाल देती हूँ, थोड़ा हल्का सा इसको वॉश कर लेते हैं और एक दो मिनट के लिए पानी में मैं इसे रख दूँगी। साइड बाय साइड मैंने यहाँ पे बॉइलिंग वाटर रखा था, उसके ऊपर मैं नमक डाल रही हूँ। नमक से पास्ता में अच्छा टेस्ट आएगा। और ऊपर से मैंने यहाँ पर एक बड़ा चम्मच तेल डाला है ताकि जो हमारा पास्ता है वो चिपके ना और अच्छा खिला खिला बने। पास्ता डाल के मैं इसको अच्छे से स्टर कर लेती हूँ ताकि ऑयल और नमक आपस में मिल जाए। और करीब इसको पाँच मिनट लगेंगे। एक उबाल आने के बाद मैं गैस को बंद कर दूंगी। यहाँ पे मैं आपको दिखा देती हूँ ये पास्ता कुक हो चुका है। तो मैंने इसको इस तरीके से कुक करा है कि ये इजीली कट हो जाए, गल गले ना, क्योंकि अगर ये गलेगा तो बाद में जो हमारा पास्ता है बहुत ही ज़्यादा वो गिलगिला टाइप का बनता है, इसीलिए मैंने इसको इतना ही बॉईल करा है। तो अब मैं यहाँ पे गैस को कर देती हूँ ऑफ और बर्तन को रख देती हूँ साइड में। और पास्ता में से पानी को मैंने स्ट्रेन कर लिया है दोस्तों और साइड में रख दिया। चलिए अब यहाँ पे हम करेंगे वेजिटेबल्स को सौटे। तो सबसे पहले मैंने एक बड़ा चम्मच यहाँ पे ऑयल लिया है, तीन से चार गार्लिक और दो बड़ी मिर्चों को कट करके हल्का सा मैंने इन्हें यहाँ पे भूना है। ऊपर से ये मैंने एक बड़ा प्याज लिया था और मैंने इसको इस तरीके से लंबा लंबा करके कट करा है, क्योंकि पास्ता में इस तरीके से अगर हम प्याज डालते हैं तो थोड़ा अच्छा लगता है। और वेजिटेबल्स में मैंने यहाँ पे एक बड़ी शिमला मिर्च, एक दो गाजर और थोड़ी सी यहाँ पे मैंने स्वीट कॉर्न्स लिए हैं। स्वीट कॉर्न्स को मैं थोड़ा बाद में डालूंगी, पहले इन दोनों वेजिटेबल्स को सौटे कर लेते हैं। तो डाल करके मैं अच्छे से वेजिटेबल्स को सौटे कर लूँगी। तो गाइज़ जब ये मैं भून रही थी ना तो वेजिटेबल्स की जो खुशबू थी बहुत ही अच्छी ऑथेंटिक, मतलब एक करारी करारी सी खुशबू आ रही थी और मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। अब मैं डालती हूँ इसमें स्वीट कॉर्न। स्वीट कॉर्न को मैंने लास्ट में डाला है और स्वीट कॉर्न डालने के बाद मैं इनको बस करीब दो मिनट तक सौटे करूँगी। हमें सब्जियों को यहाँ पर पकाना नहीं है, हल्का हल्का सा बस इन्हें कुक करना है। तो इस तरीके से, बट यहाँ पे आप ध्यान रखिए मैंने गैस को मीडियम करके सब्जियों को कुक कर रही थी, वरना ये सब्जियाँ जल जाती। तो यहाँ पर हमारी सारी वेजिटेबल्स अच्छे से सौटे हो चुकी हैं, बहुत ही एरोमेटिक खुशबू आ रही थी। अब मैं इनको थोड़ी देर ठंडा होने के लिए साइड में रख देती हूँ। तब तक हम करेंगे हमारे पास्ता की सॉस को तैयार। तो उसी सेम कढ़ाई में मैंने बटर डाला है। मैंने करीब ये दो बड़े चम्मच के करीब यहाँ पे बटर का यूज़ करा है। मैंने इसमें ऑयल नहीं डाला, ओनली मैं इसे बटर में बना रही हूँ क्योंकि हमने पहले ही सब्जियों को ऑयल में फ्राई कर लिया है। चलिए अब यहाँ पे पास्ता का सबसे मेन इंग्रेडिएंट है, हमने यहाँ पे लिया है आटा। हमने मैदे का यूज़ नहीं करा है और आटा मैंने करीब यहाँ पे दो बड़े चम्मच लिया था। अब हमें आटे को अच्छे से भूनना है।
लगातार हाथ को चलाते हुए हम आटे को भूनेंगे जब तक कि उसमें से एक बहुत अच्छी सी खुशबू ना आने लगे। हमें हाथ को नहीं रोकना है। तो आटे को मैं यहाँ पे चलाती जा रही थी कॉन्टीन्यूसली। और फ्रेंड्स, जब आटा अच्छे से भुन जाए तो हम ऊपर से डालेंगे दूध। तो यहाँ पे मैंने हल्का गर्म दूध का इस्तेमाल करा है, तो मैं दूध भी डालूंगी साथ में और स्पैचुला को चलाती जाऊंगी ताकि लम्स ना पड़े। तो ये दूध मैंने डाल दिया और मैं स्पैचुला को कॉन्टीन्यूसली चलाती जा रही हूँ। तो अगर इस तरीके से लम्स बने भी तो चिंता ना करें, आप कॉन्टीन्यूसली उसे स्टर करते रहेंगे तो लम्स नहीं बनेंगे। और थोड़े बहुत लम्स बनते भी हैं छोटे-छोटे तो वो फ़र्क नहीं पड़ता है, आप कॉन्टीन्यूसली हाथ को चलाते रहिए। तो यहाँ पे आटा दूध के साथ अच्छे से पक चुका है। अब मैं यहाँ पे डालूंगी दूसरा ग्लास दूध का, क्योंकि हमें सॉस को थोड़ा लिक्विडी कंसिस्टेंसी देनी है, तो इसीलिए दो कप। यहाँ पर आप अपने हिसाब से सॉस की कंसिस्टेंसी, अगर आपको पतली सॉस चाहिए, गाढ़ी सॉस चाहिए, उसके अकॉर्डिंग आप मेंटेन कर सकते हैं। पतली सॉस चाहिए तो आप थोड़ा और दूध डाल लीजिए, कम सॉस चाहिए तो आप थोड़ा कम दूध डालिए। तो यहाँ पे मैंने दो ग्लास दूध डाला था और मैं कॉन्टीन्यूसली चला रही थी। और ये देखिए वाइट सॉस हमारी बनके तैयार हो गई है। ऊपर से थोड़ा सा नमक डाला है, क्योंकि जब पास्ता बॉईल करा था तो उसमें पहले से नमक पड़ा था, इसीलिए थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी लाल मिर्च और थोड़ी सी काली मिर्च, मतलब आधा आधा टेबल स्पून यहाँ पे सब डाला है मैंने। अब सबको मैं मिक्स कर लूँगी सॉस के अंदर, अच्छे से इसको चला करके मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए ये सॉस कितनी अच्छी बन के हमारी तैयार हुई है। अब ऊपर से जितनी भी वेजिटेबल्स हमने सौटे करी थी वो सारी वेजिटेबल्स को हम अपनी सॉस के अंदर डाल देंगे और अच्छे से दोबारा से इसको हम चलाएंगे ताकि सब्जियों में सॉस का जो फ्लेवर है, सब्जियां अच्छे से उसमें मिक्स हो जाएं। जब सारी सब्जियां मिक्स हो जाएं तो सबसे लास्ट में जो हमने पास्ता तैयार करा था वो पास्ता डाल देंगे। तो ये मैं सारा पास्ता डाल देती हूँ और सॉस को यहाँ पे हमें दोबारा से अच्छे से मिक्स करना है, जिस तरीके से मैं चला रही हूँ ये देखिए, और ये सॉस अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएगी। और दोस्तों वेजिटेबल सौटे होने से, सॉस बनने से लेकर के अब तक इतनी अच्छी यहाँ पे खुशबू आ रही है, मैं आपको बता नहीं सकती। ये मैं ऊपर से ऑरिगेनो को स्प्रिंकल कर देती हूँ, साथ में थोड़े से चिली फ्लेक्स भी इसमें डाल देती हूँ, क्योंकि पास्ता ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स से बहुत अच्छा लगता है। तो ये देखिए अब इसको भी मैं मिक्स कर लेती हूँ और यहाँ पे हमारा पास्ता बनके हो जाएगा तैयार। तो लगातार मैं स्पैचुला को चला रही थी और सॉसेस को मैंने मिक्स कर लिया है और हमारा बहुत ही टेस्टी और Healthy pasta बनके यहाँ पे तैयार हो चुका है। देखिए, और मैंने सॉस को थोड़ा थिक ही रखा है। सॉस को जैसा कि मैंने बताया, आप इसकी कंसिस्टेंसी को थिक या लाइट कर सकते हैं अपने हिसाब से। चलिए इसको प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप भी अपने बच्चों के लिए या फिर बड़े घर में कोई भी हो तो उनके लिए ये Healthy pasta बना के तैयार कर सकते हैं। कोई भी मैदे का झंझट नहीं, कोई भी परेशानी नहीं। इस तरीके से बनाइए अपने घर में, अच्छा खाइए, हेल्दी रहिए और अपनी सेहत का ध्यान रखिए। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो मेरे चैनल को like, share, comment and subscribe ज़रूर करिए। चलिए अभी मैं चलती हूँ, अपना ध्यान रखिए। Take care, God bless you guys.